नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप बच्चों के स्वेटर में या किसी भी लेडीज़ प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें दो के मल्टीपल फंदे चाहिए। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। यदि हमें अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो हम इस लाइन में फंदे बढ़ा सकते हैं। तो हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया। अब यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर अटैच करेंगे और दूसरे कलर के ऊन से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। हमने रॉन्ग साइड में दूसरा कलर अटैच किया और दूसरे कलर के ऊन से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो हमने सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ। तो पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब एक ऐसे अंगूठे पर धागे को रखेंगे और देखिए एक हम ऐसे लूप बनाएंगे। अब देखिए हमारे ऊन के दोनों सिरे इस सिलाई के नीचे हैं। अब हम जो सिरा ऐसे खींचने पे ना खींचता हो उस तरफ से दो फंदा उल्टा बुन लेंगे और ऐसे धागे को हम खींच लेंगे। फिर हम ऐसे एक लूप बनाएंगे। देखिए दोनों सिरे हमारे सिलाई के नीचे अंदर से हैं। अब न खींचने वाले सिरे से हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऐसे हम खींच लेंगे। फिर हम ऐसे एक लूप बनाएंगे, सिलाई के नीचे हम दोनों सिरे को रखेंगे और न खींचने वाले सिरे से ऐसे हम खींच के देखेंगे, जो सिरा खींचने पे ना खींचता हो। देखिए ये खींचने पे खींच रहा है, यानी इधर से हमें बुनाई नहीं करनी है, बल्कि हमें इस सिरे से बुनाई करनी है। तो दो फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब इसको हम ऐसे खींच लेंगे।
लूप बनाएंगे, सिलाई के नीचे से ऐसे ले आएंगे, फिर दो फंदों को ऐसे खींच के देखेंगे, जो सिरा खींचता ना हो उधर से हम दो फंदों को उल्टा बुनेंगे। अब ऐसे हम खींचेंगे, फिर लूप बनाएंगे, सिलाई के अंदर से ऐसे लाएंगे, दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और दूसरे सिरे को ऐसे पकड़ के खींच लेंगे। तो इन्हीं दोनों फंदों को पूरी लाइन में हम दोहराएंगे। लूप बनाएंगे और ऐसे आगे की तरफ हम लाएंगे, फिर न खींचने वाले सिरे से हम दो फंदा उल्टा बुनेंगे। अब दूसरे सिरे को पकड़ के खींच लेंगे, फिर एक लूप बनाएंगे, सिलाई के नीचे से ऐसे दोनों सिरे को लाएंगे, न खींचने वाले सिरे से हम दो फंदा उल्टा बनाएंगे और फिर दूसरे सिरे को ऐसे पकड़ के खींच लेंगे। इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। अब लास्ट फंदा बचा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे। तो हमने ये देखिए दूसरा लाइन भी कंप्लीट कर लिया। अब फिर हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में हम अपने पहले कलर के ऊन से सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। पहले कलर के ऊन से सभी फंदों को उल्टा। तो हमने अपने पहले कलर के ऊन से सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। अब हम फिर सामने की तरफ आ जाते हैं तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, ऊन अपनी ओर, अगला फंदा उल्टा। अब फिर हम ऐसे एक लूप लेंगे और दो फंदों को हम उल्टा बुनेंगे, एक दो, और इसे हम ऐसे खींच देंगे। फिर हम लूप लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमने इन दो फंदों को एक साथ बुना था, इन दो फंदों को उल्टा बनाया था और उसके बाद खींचा था। अब की हम दो डिजाइन के बीच वाले फंदे में बनाएंगे।
तो देखिए ये हमने पहले, पहली लाइन में हमने पहला फंदा स्लिप किया था, फिर दूसरे और तीसरे फंदे पे डिज़ाइन बनाया था। और हम इस लाइन में पहला फंदा सीधा बुना, अगला फंदा उल्टा, फिर तीसरे और चौथे फंदे पे हमने डिज़ाइन बनाया। अब फिर हम लूप लेंगे। अब देखिए एक डिज़ाइन इसमें का है, एक फंदा इस डिज़ाइन का और एक फंदा दूसरे डिज़ाइन का है। तो अब की हम लूप लेंगे, दोनों फंदों को उल्टा बुनेंगे और ऐसे हम, सॉरी देखिए हमने गलत साइड से बुनाई कर ली है। अब ऐसे खींच के देखेंगे, जो सिरा खींचता ना हो उधर से हम दो फंदों को उल्टा बुनेंगे और ऐसे खींच देंगे। फिर लूप लेंगे, खींच के देखेंगे, जो सिरा खींचने पे खींचता ना हो उधर की तरफ से हम बुनाई करेंगे और दूसरे सिरे को ऐसे पकड़ के खींच देंगे। तो दो फंदों का डिज़ाइन है और इन्हीं दोनों फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। अगली लाइन में डिज़ाइन एक फंदा आगे आ जा रहा है, यानी दो डिज़ाइन, अगला डिज़ाइन दो डिज़ाइन के बीच में बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, दो फंदा और दो लाइन का ये डिज़ाइन है। इन्हीं दोनों लाइनों को दोहराते रहने से ये देखिए खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला गया है। मैंने तीन कलर का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो दो रंग में या फिर मल्टी कलर में भी आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। डिज़ाइन जितना आसान है उतना ही खूबसूरत। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो कृपया आप इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। Thanks for watching.